आज हम देखेंगे भिन्नों के विभाजन से संबंधित कुछ उदाहरण। अगर सात बटे दस भाग के चौदह बराबर भाग बनाने हो तो प्रत्येक भाग का माप कितना होगा? आइए इसे हल करें। हमें सात बटे दस के चौदह भाग बनाकर प्रत्येक भाग का माप कितना है, यह पता करना है। तो आइए पहले एक पट्टी के दस बराबर भाग बनाकर इनमें से सात भाग छायांकित करें। छायांकित भाग भिन्न सात बटे दस को निरूपित करता है। जरा सोचिए, अब हम छायांकित भाग के चौदह बराबर भाग कैसे बनाएँगे? सोचिए सोचिए। चलिए हम बताते हैं। अगर हम प्रत्येक भाग के दो बराबर भाग बनाएँ तो सात बटे दस छायांकित भाग के कुल चौदह बराबर भाग बन जाएँगे। जैसे कि आप देख सकते हैं, यह एक भाग पूर्ण पट्टी के सभी बीस भागों में से एक है, जिसे हम भिन्न एक बटे बीस से निरूपित करते हैं। तो प्रत्येक भाग का माप होगा एक बटे बीस। आइए इसे गणित में हल करें। यह प्रत्येक भाग का माप पता करने के लिए हमें सात बटे दस को चौदह से विभाजित करना होगा। इसे हल करने के लिए हम पहली भिन्न को वैसा का वैसा रखेंगे और दूसरी संख्या के व्युक्त क्रम यानी रेसिप्रोकल से गुणा करेंगे। यह चौदह का व्युक्त क्रम है एक बटे चौदह। इसलिए सात बटे दस भाग के चौदह भाग बनाने हो तो प्रत्येक भाग का माप होगा एक बटे बीस। अगला उदाहरण, डॉक्टर ने निशा को बारह गोलियाँ दी है और उसे प्रत्येक दिन एक गोली का तीन बटे चार भाग लेने के लिए कहा है। पता कीजिए निशा सभी गोलियाँ कितने दिनों में समाप्त कर पाएगी। डॉक्टर ने निशा को बारह गोलियाँ दी है। मान लीजिए यह प्रत्येक वृत्त एक गोली है। निशा प्रत्येक दिन गोली का तीन बटे चार भाग सेवन करती है। पहले दिन गोली का तीन बटे चार भाग सेवन करने पर एक बटे चार भाग बच जाएगा। इसी तरह दूसरे और तीसरे दिन भी गोली का तीन बटे चार भाग सेवन करने पर एक बटे चार भाग बच जाएगा। अगर हम बचे भागों को जोड़ें तो हमें गोली का तीन बटे चार भाग प्राप्त होगा, जिसे निशा चौथे दिन ले सकती है। इस तरह से निशा तीन गोलियाँ चार दिनों में ले पाएगी। इसी के साथ हम कह सकते हैं कि निशा तीन गुना चार गोलियाँ चार गुना चार दिनों में ले पाएगी, यानी कि बारह गोलियाँ सोलह दिनों में ले पाएगी। इसीलिए दिए सवाल का जवाब है सोलह दिन। आइए इसे गणित में हल करें। निशा एक दिन में गोली का तीन बटे चार भाग लेती है। डॉक्टर ने निशा को बारह गोलियाँ दी है। निशा सभी गोलियाँ कितने दिनों में समाप्त कर पाएगी, यह पता करने के लिए हमें बारह को तीन बटे चार से विभाजित करना होगा। विभाजन को हल करने के लिए हम पहली संख्या को वैसा का वैसा रखेंगे और इसे दूसरी संख्या के व्युक्त क्रम यानी रेसिप्रोकल से गुणा करेंगे। यहाँ तीन बटे चार का व्युक्त क्रम है चार बटे तीन।
इसे ही हम इस प्रकार भी हल कर सकते हैं। इसलिए निशा 16 दिनों में सभी गोलियाँ समाप्त कर पाएगी। अगला उदाहरण, एक प्लम्बर सात और एक बटे दो मीटर लंबाई वाला पाइप लाता है। उसे एक और एक बटे दो मीटर लंबाई के हिस्से की ज़रूरत है। पता कीजिए, उसे सात और एक बटे दो मीटर लंबाई वाले पाइप से एक और एक बटे दो मीटर लंबाई के कितने हिस्से प्राप्त होंगे? उदाहरण से पता चलता है कि प्लम्बर द्वारा लाए हुए पाइप की कुल लंबाई सात और एक बटे दो मीटर है। अगर उसे इस पाइप में से एक और एक बटे दो मीटर लंबाई के भाग बनाने हो तो उसे सात और एक बटे दो विभाजित एक और एक बटे दो हिस्से प्राप्त होंगे। आइए इस विभाजन का परिणाम ज्ञात करें। क्या आप बता सकते हैं यह विभाजन कैसे हल किया जा सकेगा? सोचिए सोचिए। चलिए हम बताते हैं। अगर विभाजन में मिश्रित भिन्न हो तो पहले हम इसे विषम भिन्न में परिवर्तित करते हैं। यहाँ सात और एक बटे दो की विषम भिन्न होगी पंद्रह बटे दो और एक और एक बटे दो की विषम भिन्न होगी तीन बटे दो, यानी कि सात और एक बटे दो विभाजित एक और एक बटे दो बराबर है पंद्रह बटे दो विभाजित तीन बटे दो के। इसे हल करने के लिए हम पहली संख्या को वैसा का वैसा रखेंगे और इसे दूसरी संख्या के व्युक्त क्रम यानी रेसिप्रोकल से गुणा करेंगे। यहाँ तीन बटे दो का व्युक्त क्रम है दो बटे तीन। इसे हल करने के लिए हम अंशों का गुणन करेंगे, जिससे हमें परिणाम का अंश प्राप्त होगा तीस। और फिर हम हरों का गुणा करेंगे, जिससे हमें परिणाम का हर प्राप्त होगा छह। फिर हम इसे सरलतम रूप में लाएँगे। यहाँ अंश और हर को छह से विभाजित करने पर हमें सरलतम रूप प्राप्त होगा पाँच बटे एक, यानी कि पाँच। तो हम कह सकते हैं कि प्लम्बर को कुल पाँच भाग प्राप्त होंगे। आज हमने देखे भिन्नों के विभाजन से संबंधित कुछ उदाहरण। अगले वीडियो में हम देखेंगे भिन्नों के विभाजन से संबंधित कुछ मिथ्या धारणाएँ और कुछ साधारण गलतियाँ।